Target with PS Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट की एक बड़ी अपडेट की, जिसके बारे में मैंने कल वीडियो बनाया था और आप लोगों को जानकारी दी थी कि आज के आर्डर से सब कुछ क्लियर हो जाएगा और सुप्रीम कोर्ट में मामला बहुत ज्यादा लंबा लटकता नहीं है। जिस तरीके से हाई कोर्ट और अलग-अलग जो कोर्टों में बहुत सारा मामला बहुत समय के लिए लटकता है, उस तरीके से नहीं लटकेगा और एक ही सुनवाई में आपका जो मामला है वो क्लियर हो जाएगा और हुआ भी ऐसा ही। और मैंने आप लोगों को अपडेट दिया था कि आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई होनी है। पश्चिम बंगाल के एक हैं अर्णव घोष, उन्होंने याचिका डाली थी और याचिका में ये मांग की थी कि जो अलग-अलग राज्यों में BED को बाहर निकालने को लेकर के जो याचिकाएं डाली गई हैं, सुप्रीम कोर्ट के जो ऑर्डर का जो ऑर्डर था 11 अगस्त 2023, उसके आलोक में जब से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि BED के जो छात्र हैं वन टू फाइव के एलिजिबल नहीं है और एनसीटी का जो नोटिफिकेशन है, जो गजट है, वो रद्द किया जाता है, वो गलत तरीके से जारी किया गया था। इसके बाद अलग-अलग राज्यों में बहुत सारी याचिकाएं डाल दी गई, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश का गुड्डू सिंह का मामला हो, बिहार का बाईस हजार शिक्षकों वाली भर्ती हो, या छत्तीसगढ़ या अन्य राज्यों का। और कुछ राज्यों में इनको बाहर निकाला भी गया। जो पहले के चयनित शिक्षक हैं उनको, जैसे बिहार में बाईस हजार शिक्षकों को बाहर निकालने का आदेश पटना हाईकोर्ट ने दे, दे दिया। उसके बाद में अब उत्तर प्रदेश में मामला चल रहा है और अन्य राज्यों में। तो ये कहा गया कि जो पहले के जो BED छात्र हैं उनको सुरक्षित किया जाए और ये का, ये मांग थी कि जो BED के जो पहले के चयनित हैं उन पर हाथ न लगाया जाए और ये जो ऑर्डर है वो 11 अगस्त 2023 से लागू हो और ये अब सुप्रीम कोर्ट क्लियर कर दे। लेकिन जैसा कि मैंने बताया था आप लोगों से कि BED के छात्रों के आ, का जो समय है वो आजकल अच्छा नहीं चल रहा है और हुआ भी ऐसा ही। आज सुनवाई हुई ऑनरेबल जस्टिस अनिरुद्ध बोस और ऑनरेबल जस्टिस सुधांशु धूलिया जी की बेंच में, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। और BED छात्रों की तरफ से जो अधिवक्ता थे वो प्रशांत भूषण, अभिषेक मनु सिंघवी और इसी प्रकार से जो डीएलएड और बीटीसी की तरफ से जो अधिवक्ता थे वो गोपाल शंकर नारायणन, मीनाक्षी अरोड़ा, आप लोग जानते ही, और जोरदार बहस हुई है जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये BED के छात्र, BED के छात्रों की तरफ से अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी और प्रशांत भूषण ये आर्ग्यूमेंट कर रहे हैं। और इधर जो नीचे की तरफ आप लोग देख रहे हैं, इधर मीनाक्षी अरोड़ा और अन्य अधिवक्ता हैं। कोर्ट नंबर, कोर्ट नंबर 5 में ये सुनवाई हुई और फिर से वही आर्ग्यूमेंट किए गए कि हम पहले के चयनित हैं और पूछा गया क्यों आपका चयन किया गया, बताया गया कि BED के छात्रों को ब्रिज कोर्स करने के लिए कहा गया था, जो टीईटी पास और, और जो ब्रिज कोर्स करेंगे उनको प्राथमिक के एलिजिबल मांगा गया। तो उन्होंने कहा कि ब्रिज कोर्स तो हुआ नहीं है, ब्रिज कोर्स के बारे में जज साहब, आज सोचने वाली बात यह है कि आज जज साहब खुद ही बहुत सारे जो महत्वपूर्ण जो तथ्य हैं वो क्रॉस क्वेश्चन पूछ रहे थे, कर रहे थे। और उन्होंने कहा ब्रिज कोर्स तो हुआ नहीं है और ये एलिमेंट्री एजुकेशन तो BED है नहीं है, तो आप लोगों को मौका क्यों दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हम बहुत पहले से BED के छात्रों की तरफ से जो अधिवक्ता थे प्रशांत भूषण, देखिए यहाँ पर, उन्होंने कहा हम बहुत पहले से पढ़ा रहे हैं और हमको मौका दिया गया था, टीईटी पास है, सब कुछ है, इसलिए हमको मौका दिया जाए। तो उन्होंने इससे साफ इनकार कर दिया। और जब BED के अधिवक्ताओं को लगा कि राहत नहीं मिलेगी तो याचिका वापस करने की भी मांग की गई, लेकिन याचिका वापस भी नहीं करने दिया गया और इसको खारिज कर दिया गया। खारिज कर दिया गया मतलब इसका ये होता है कि BED छात्रों को कोई भी रिलीफ नहीं दी गई कि आप इस तारीख से पढ़ा पाएंगे। यही कहा गया कि जो 11 अगस्त 2023 का जो सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर है वही सब कुछ है और उस ऑर्डर ने जो 11 अगस्त 2023 का ऑर्डर था उस ऑर्डर ने एनसीटी के गजट को रद्द माना था, जोधपुर हाईकोर्ट का जो ऑर्डर था उसको बरकरार रखा था। कुल मिलाकर के BED जो है वो शुरू से गलत सिद्ध किया गया और उस BED के छात्रों को कोई भी रिलीफ कहीं से भी नहीं दी जा रही है। अब समस्या ये है कि जो अलग-अलग राज्यों में चयनित शिक्षक है अब उनका क्या होगा? उनका अब ये होगा कि ये जो मामले अब कोर्ट गए हैं, चाहे वो गुड्डू सिंह का मामला हो, चाहे वो बिहार का मामला हो या छत्तीसगढ़ या मध्य प्रदेश का, अब ये कोर्ट डिसाइड करेंगी देख करके किस प्रकार से ये वैकेंसी हुई है और क्या कहा गया था, क्या वैकेंसी सुप्रीम कोर्ट के अधीन हुई है, जो भी चीजें हैं अपना सुप्रीम कोर्ट देखेगी। वहीं पर सबसे बड़ी बात यह कि जो 11 अगस्त को जो ऑर्डर दिया गया था वो बहुत बड़ा ऑर्डर है। देखना ये होगा कि अब जो अलग-अलग राज्यों के जो चयनित BED छात्र हैं वो अपनी नौकरी को किस तरीके से बचा पाते हैं, किस तरीके से पैरवी करते हैं। हालांकि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को की अगर हम लोग बात करें तो ये इसमें थोड़ा सा विद्यार्थियों को राहत मिलती दिख रही है। ऐसा इसलिए क्योंकि जब ये 2020 में जब ये भर्ती की प्रक्रिया चल रही थी, मामला कोर्ट में गया था, सुप्रीम कोर्ट में कट ऑफ का जो मामला था उसमें इस मैटर को लेकर के भी चर्चाएं हुई थी। कितनी चर्चाएं हुई थी आ, कि BED एलिजिबल है या नहीं है, अब इस पर बहस होना है। तो हालांकि अब उस मैटर में एनसीटी के गजट को लेकर के ज्यादा बहस नहीं हुई थी, हालांकि कट ऑफ को लेकर के मामला हुआ था और BED की योग्यता को लेकर के मामला हुआ था। तो आज कुछ भी क्लियर नहीं हुआ, BED छात्रों को कोई राहत नहीं दी गई आज और संकट है BED के छात्रों को। मैंने पहले भी कहा था कि आप लोग ओवर कॉन्फिडेंस में मत रहिएगा, अच्छी तरीके से पैरवी करिएगा। हालांकि जोरदार पैरवी आज की गई BED के छात्रों के, के अधिवक्ताओं के द्वारा, जबरदस्त पैरवी हुई आज, ऐसी बात नहीं है। लेकिन अब आज का रुख देखें या इसके पहले का रुख देखें, इससे ये पता चलता है कि 11 अगस्त 2023 का जो ऑर्डर है वो सब जगह लागू होगा, सुप्रीम कोर्ट से बड़ा कोई नहीं है। और BED के जो छात्र हैं उनके लिए संकट की घड़ी है, जो चयनित शिक्षक हैं और जो पहले से जो आगे को सोच रहे हैं वो तो अभी सोचे ही ना। आने वाली भर्तियों में तो जल्दी BED प्राथमिक में शामिल होना मुझे तो बहुत मुश्किल लग रहा है। सरकार अगर चाहे, सरकार चाहे तो अभी भी इसमें बहुत कुछ कर सकती है। भारत में अगर सरकार चाहे तो वो आ, समझ लीजिए कुछ भी कर सकती है। लेकिन जो न्यायपालिका है वो आजकल क्वालिटी एजुकेशन और अपने दिए गए ऑर्डर पर जल्दी कोई बदलाव करती नहीं है। और अब देखेंगे आगे कि जो गुड्डू सिंह की याचिका है उस पर क्या होता है। और और अधिक जानकारी जब ये ऑर्डर अपलोड हो जाएगा तो मैं अलग से एक वीडियो बना करके आपको दे दूंगा। ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।